नमस्कार दोस्तों सुवागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है इनकमिंग एन आउटगोइंग कॉल नोट शोइंग प्रॉब्लेम को फिक्स कैसे कर सकते तो दोस्तों यहाँ पर एक्पर प्रॉब्लेम क्या होता है? हम जो यह भी जाते हैं डाइलर पर उसके बाद दोस्तों हम किसी को भी यहाँ पर कोल करने की कोशिश करते हैं, तो कुछ इस प्रकार से ठीक है, एक्चिली मैंने फिलाल में प्रॉब्लेम को फिक्स कर दिया है तो उसके वज़े से यहाँ पर आपको कॉल स्क्रीन शो हो रहा है ठीक है, अगर मैं वो दुबारा से सेटिंग जो है, पेले वाला सेटिंग के तरह सेट कर देता हूँ, तो दुबारा से कॉल स्क्रीन यहाँ पर प्रॉब्लेम कर जाएगा तो अभी मैं आपको उसका सॉलूशन यहाँ पर बताने वाला हूँ यह जो प्रॉब्लेम है दोस्तों आपको आ रहा है इस कॉल डाइलर के वज़े से ठीक है, तो इसको fix करना होगा केसे केसे fix करना है चलिए देखते है आज के इस वीडियो पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करके bell icon को click करे, यह आप online पैसा कामाना चाते है तो video description पर आपको लिंक मिल जाएगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है एक बार मोबाइल को रिश्टार्ट करके चेक कर लेना है रिश्टार्ट के बाद अगर प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर सेम प्रॉब्लम करना है क्लियर डेडा करके कर देना है उसके बाद बेक करें पर्मिशन पर जाएए सारे पर्मिशन इसका अलाओ कर दीजिए ठीक है सारे पर्मिशन अलाओ कर दीजिए लोकिशन को छोड़के और उसके बाद आपको बेक करना है बेक करने के बाद दोस्तों डिवाइस को ए है एरिशनल सेटिंग पर जाना है एंडेंट आपको मिलेगा बेका बेंड रिसेट उसके बाद इरेस ओल डेटा और रिसेट सिस्टेम सेटिंग ओनली जो ओप्शन दिखाई देर आपको यहाँ पे सबसे पहला वाला ओप्शन तो उसमें क्लिक करते हुए आपने मोबाइल के पूरे सेटिंग को रिसेट करके देखिए तो इससे भी आपका काम बन जाएगा ठीक है तो यह सब दोस्तों एक बेसिक सोलुशन में आपको अभी तक के लिए दे रहा था लेकिन अभी में सोलुशन आएगा तो इसलिए दोस्तों मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि वीडियो सोफ़ेर है ठीक है उसको अपडेट करें तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना है सोफ़ेर अपडेट पर सेटिंग पर जाए उसके बाद सोफ़ेर अपडेट इसको अपडेट करके देखिए तो दोस्तों यहाँ पर सोफ़ेर अपडेट कर लीजी अपडेट करने के करना है Play Store पर जाना है और यहाँ पर आपको एक application डाउन लट करना होगा ट्रू कॉलर करके तो ट्रू कॉलर को यहाँ पर आपको जो है install कर लेना है इंश्टल करके login वगदा कर लिजी नमबर और और OTP भरके और उसके बाद आपका problem fixed हो जाएगा ओर true caller को इसे default आप use कर सकते हैं ठीक है I mean True caller as a default dialer आप use kar सकते हैं तो इस तरह vein को नौट showing problem भी fixed हो जाएगा और outgoing call not showing हो जाएगा या तो दोनों का solution एक ही है तो इस तरह facultकर सकते हैं तो आज झाल झाल